आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Question में दिया हुआ है among the complex number z which satisfy z minus twenty five iota is less than fifteen ठीक है, इसका मॉडुलस है वो लेस देन फिफ्टीन है तो maximum of argument z minus minimum of argument z का मॉडुलस जो है वो क्या है, pi minus two tan inverse L by M तो l+m की वैल्यू निकालनी है। तो बेसिकली यहाँ पे गिवन है, कंडीशन क्या दी हुई है कि z minus twenty five iota का जो मॉडुलस है वो लेस देन फिफ्टीन है, ठीक है। सो इसका मतलब क्या होता है, अगर z minus z one bar is less than equal to r, so इसका मतलब होता है कि यहाँ पे एक्स वाई एक्सिस है, ठीक है। ये जो जेड वन है ये क्या है, सेंटर ऑफ सर्कल, ठीक है, और जो आर इज रेडियस। सो यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो इसमें क्या है, सेंटर जो है सर्कल का वो क्या है, जेड वन जो है ट्वेंटी फाइव आयोटा, तो सेंटर क्या हो गया, ये जीरो कॉमा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। सो यहाँ पे ये सेंटर हो गया ट्वेंटी फाइव आयोटा, ये क्योंकि ये जो होती है ये क्या है, रियल एक्सिस, और ये यहाँ से जो जाती है ये कौन सी है, इमेजिनरी एक्सिस, ठीक है। सो अगर मैं यहाँ पे अब देखूँ तो इसमें हो क्या रहा है कि जो रेडियस है आर उसकी वैल्यू कितनी है, फिफ्टीन। सो वो सर्कल कैसा बनेगा, सर्कल कुछ इस तरह का बनेगा, ठीक है। यहाँ पे यानी इसकी जो ये डिस्टेंस होगी ये कितनी हो जाएगी, ये फिफ्टीन, और ये डिस्टेंस भी कितनी होगी, फिफ्टीन। यानी कि अगर ये पॉइंट ट्वेंटी फाइव का है तो ट्वेंटी फाइव प्लस फिफ्टीन ये कितना होगा, फोर्टी आयोटा। सबसे टॉप मोस्ट वाला जो पॉइंट होगा वो फोर्टी आयोटा का होगा, ठीक है। अब यहाँ से देखिए, अगर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ये दो टेंजेंट ऐसे बना देता हूँ, ठीक है, एक टेंजेंट ऐसे और दूसरी टेंजेंट कैसे जाएगी, ऐसे जाएगी, क्योंकि इसमें पूछा क्या है कि जो maximum argument z minus minimum argument z, ठीक है। अब मैक्सिमम आर्ग्यूमेंट कब बनेगा और मिनिमम कब बनेगा आर्ग्यूमेंट, आर्ग्यूमेंट क्या होता है, एक्स एक्सिस से जो एंगल है ये तब बनेगा ऐसे, ठीक है, ये मिनिमम आर्ग्यूमेंट बनेगा, इसको थीटा वन नाम दे देते हैं। और मैक्सिमम आर्ग्यूमेंट कब बनेगा, जब यहाँ से क्या हो रहा हो, ये मेरा ऐसे जाएगा, ठीक है, उसको थीटा टू नाम दे देते हैं। तब मेरा क्योंकि यहाँ पे टच कर रहा होगा इसको मिनिमम पे और मैक्सिमम पे, तो उस केस में क्या बन रहा होगा, मिनिमम और मैक्सिमम। इन्होंने लेस देन इक्वल टू फिफ्टीन का क्या मतलब हुआ कि इसके जो है वो रीजन है जो इसके अंदर ही है, यानी ये वाला रीजन, सर्कल के अंदर वाला रीजन। मिनिमम तो यहाँ पे जब इसको एटलीस्ट इस पॉइंट पर टच करे, मिनिमम एंगल तब होगा जब इस पॉइंट पर टच करे, मैक्सिमम जब होगा जब इस पॉइंट पर टच करे, ठीक है। अब क्या होगा, यहाँ पे इन्होंने पूछा है कि जो मिनिमम आर्ग्यूमेंट और मैक्सिमम आर्ग्यूमेंट, जो एंगल निकालने के लिए मेरे को यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, अगर मैं इसको एक बार फिर से बनाता हूँ तो उसमें क्या है, ये मेरा सर्कल है, ठीक है, इसमें देखिए अगर मैं यहाँ से ऐसे दो टेंजेंट ड्रॉ करता हूँ, एक टेंजेंट ऐसे, तो ये वाला जो पॉइंट है ये क्या है मेरे पास? ट्वेंटी फाइव आयोटा, ठीक है, यानी जो यहाँ से ये रेडियस जो होगी इससे इस पर ड्रॉ होगा, यानी ये तो टोटल कितना है? ट्वेंटी फाइव डिस्टेंस, ठीक है, और जो ये रेडियस है, और ये रेडियस किसके इक्वल है? ये ट्वेंटी फाइव के इक्वल है, ठीक है, सॉरी रेडियस फिफ्टीन के इक्वल है, तो रेडियस तो मेरी कितनी है? फिफ्टीन, तो ये फिफ्टीन, ये डिस्टेंस फिफ्टीन है, ये डिस्टेंस कितनी कितनी हो जाएगी ये वाली डिस्टेंस, अगर मैं इसको यहाँ से तो ये एंगल कितना मान लेता हूँ, मैं ये थीटा मानता हूँ। सो अगर मैं एंगल थीटा निकालने की कोशिश करूँ तो ये कैसे निकलेगा? साइन थीटा, ठीक है, तो साइन थीटा मेरे पास आ जाएगा आर अपॉन ये वाली डिस्टेंस ट्वेंटी फाइव, तो रेडियस कितनी है? फिफ्टीन बाई ट्वेंटी फाइव ये होगा मेरा पास साइन थीटा, यानी साइन थीटा की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई फाइव, तो थीटा मेरे पास आ गया थर्टी सेवन डिग्री, ठीक है, थीटा मेरे पास थर्टी सेवन डिग्री आ गया, यानी minimum minimum of argument of Z, इसकी जो वैल्यू है ये कितनी आई? सिंपल थर्टी सेवन डिग्री, ठीक है। अब मैक्सिमम कैसे निकालेंगे? मैक्सिमम के लिए मेरे को यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, ये वाला जो एंगल है वो मैक्सिमम पे होगा, ठीक है। अगर सिमेट्री से देखूँ मैं तो ये देखिए ये भी ऐसे टेंजेंट ही है, ये भी रेडियस आर आर है, तो ये भी एंगल थीटा ही होगा, ठीक है। सो सॉरी यहाँ पे ये मिनिमम इतना नहीं होगा, मिनिमम के लिए मेरे को यहाँ पे क्या देखना पड़ता है, जो आर्ग्यूमेंट जो होता है वो क्या होता है, इसके जो प्लस एक्स एक्सिस से जो एंगल होता है ये वाला बनता है, जो कि क्या अपना थीटा वन, और जो क्या होगा थीटा वन जो निकल के आएगा वो क्या है, ये 90 माइनस थीटा, सो यानी 90 minus thirty seven that is fifty three degree. So hence यहाँ से जो मिनिमम जो आर्गूमेंट ऑफ जेड जो आएगा मिनिमम, ठीक है, ये आएगा थीटा वन के इक्वल जो कि फिफ्टी थ्री डिग्री के इक्वल, ठीक है, ये मिनिमम आएगा। और मैक्सिमम क्या आएगा, अगर मैं मैक्सिमम की बात करूं तो मैक्सिमम मेरा ये होगा, ठीक है, इतना वाला एंगल, तो उस केस में आएगा theta one plus two theta two, ठीक है, जो थीटा टू आएगा two theta plus theta one, ये एंगल होगा, ठीक है। सो थीटा वन यानी fifty three degree plus two into theta thirty seven degree, और ये कितना हो जाएगा फिफ्टी थ्री डिग्री प्लस ये कितना हो गया सेवेंटी फोर डिग्री, ठीक है, यानी वन ट्वेंटी सेवन डिग्री जो होगा वो आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड होगा, वो मैक्सिमम, ठीक है। अब इन्होंने बोला है कि मिनिमम और मैक्सिमम का जो डिफरेंस है वो pi minus two tan inverse L by M है, तो maximum of argument of Z minus minimum of argument of Z ये है pi minus two tan inverse L by M, ठीक है, तो यानी ये इसका मॉडुलस है। सो 127 डिग्री माइनस 53 डिग्री का जो डिफरेंस है ये है pi minus two tan inverse L by M, और उनका जो डिफरेंस आ गया ये कितना आ गया यहाँ से, ये four seventy four, seventy four degree, ठीक है। पाई क्या है one eighty degree minus two tan inverse of L by M, तो हेंस जो two tan inverse of L by M की जो वैल्यू आएगी one eighty degree minus seventy four degree, और जो कि किसके इक्वल हो जाएगा वन जीरो सिक्स डिग्री, ठीक है, two tan inverse of L by M. Hence यहाँ से जो tan inverse of L by M आएगा ये कितना आ जाएगा फिफ्टी थ्री डिग्री। जो एल बाई एम होगा वो क्या होगा tan fifty three, tan fifty three कितना होता है फोर बाई थ्री, ठीक है। तो हेंस यहाँ से जो एल प्लस एम आएगा वो कितना आएगा फोर प्लस थ्री यानी सेवन। तो मेरे पास जो सेवन होगा वो क्या आ जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।